तो दोस्तों, जैसा कि आप सब भी जानते हैं कि खेसारी और काजल के बीच बहुत दिनों से झगड़े चल ही रहे थे और लग रहा था कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो वहीं अब इनके बीच फिर से लड़ाई छिड़ गई है। जी हाँ, और काजल लगातार खेसारी के खिलाफ बहुत कुछ बोल रही हैं और जिसमें लोग काजल को ही सपोर्ट कर रहे हैं। तो वही अब काजल खेसारी को लेकर कुछ ऐसा बोल दी है जिसे जानकर आप सब भी चौंक जाएंगे। तो अगर आप सब भी जानना चाहते हैं कि काजल क्या बोली है तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। और हम वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारा वीडियो देखने के बाद शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। आप सभी को बता देते हैं काजल अपने और खेसारी के झगड़े में खेसारी को लेकर क्या बोल दी हैं। तो अचानक ही काजल खेसारी के खिलाफ बहुत कुछ बोल रही हैं और अब खेसारी पर बहुत सारे इल्जाम भी लगा रही हैं। और उसकी वजह ये है कि अभी हाल ही में काजल पर एक हमला हुआ था जिसका इल्जाम खेसारी पर लग गया है और जिसके बाद काजल लगातार खेसारी को लेकर खुलासे कर रही हैं और इसी बीच काजल अपने और खेसारी के रिश्ते को लेकर भी बड़ी बात बोल दी हैं। जी हां, काजल से पूछा गया कि आपने खेसारी के साथ काम करना पहले ही क्यों नहीं छोड़ दिया जब आपको खेसारी के इरादे पता थे कि खेसारी कैसे इंसान हैं। तब काजल बोली कि जब किसी की शादी हो जाती है उसके बाद अगर पति अपनी पत्नी को गाली देता है तो क्या पत्नी घर छोड़कर चली जाती है? उसको सुनती रहती है। मैंने जिस रिलेशन को इतना वक्त दिया है उसके बचाने के लिए मैंने हर एक कोशिश की और शायद उनकी पत्नी से ज़्यादा ही मैंने उनकी केयर की है और ये जीवन भर याद रहेगा उनको, तो मैं कैसे उसको छोड़कर चली जाती। तो लीजिए, इस तरह काजल अपने और खेसारी के रिश्ते को लेकर बड़ी बात बोल दी है और इससे साफ पता चलता है कि खेसारी और काजल एक दूसरे से प्यार करते थे, लेकिन इनका रिश्ता बहुत बुरी तरह टूट गया। तो अब इस पर आप सभी का क्या कहना है? क्या खेसारी अपनी पत्नी चंदा के साथ सही कर रहे हैं? अपनी राय मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।